सर पैसा उसके पास चला जाएगा जो प्लानिंग कर रहा है, क्योंकि दुनिया में धन तो लिमिटेड है। ऑफिस वाले नहीं तो ताना मारेंगे, अरे तुम कहीं घूमने जाते ही नहीं हो, गरीब हो क्या? और हमको बताना है कि हम गरीब नहीं है तो लोन लेकर के हम स्विट्जरलैंड तो जाएंगे परिवार के साथ, Instagram से फोटो डालेंगे। लग्जरी में रहने का इतना ही चुल्ल है तो पहले थोड़ा पैसा बना लो, उसके बाद अपना ही चुल्ल पूरा करना। ईएमआई दुकान वाला आपसे लेगा सिर्फ पांच ही साल तक, पांच साल के बाद तो ये कमा के देने लग जाएगा, और उसके अगले पांच साल बाद तो आपको ये एक और दुकान की ईएमआई देने लग जाएगा। ध्यान, इतने बेवकूफ हैं लोग, समाज के दिखावे से इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस है, इनको कितनी चिंता है इस बात की कि ये क्या सोचेगा मेरे बारे में, ये क्या कह देगा मेरे बारे में, ये कहीं गरीब ना मेरे लोग समझ ले। हाँ होना चाहिए, अगर आपके पास पैसा है, इतनी औकात है तो लो ना, फिर कौन रोक रहा है, लेकिन औकात है नहीं। बाबूजी कह रहे हैं भैया अब तुम्हारी नौकरी लग गई, अब घर ही ले लो, शादी में दहेज मोटा मिलेगा, अगर अपना घर होगा लड़की का, अब इस चक्कर में होम लोन लेकर के घर ले लिए। Property में इन्वेस्ट करके कैसे एक बड़ा Wealth जनरेट किया जाए, आज के सेशन में हम यही बात करने वाले हैं। और जब हम प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं तो बहुत सारे लोगों को यह भ्रम होता है कि प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट के लिए तो भैया बहुत सारा पैसा चाहिए, बहुत मोटा पैसा चाहिए होता है, तभी जाके हम Property में Wealth बना सकते हैं। ये गलतफहमी है सर, ऐसा नहीं है। जो चीज़ें आज हम बात करने वाले हैं ना, ये चीज़ें जान करके आपको क्लियर हो जाएगा कि दुनिया में जो Property से अमीर बने हुए लोग हैं, जिनके पास एक टाइम में कुछ भी नहीं था या थोड़े मोड़ा नौकरी चाकरी का इनकम सोर्स था, आज के टाइम में Property से अगर अच्छा Wealth बना के बैठे हैं तो वो कैसे बना के बैठे हैं। आपकी उम्र अगर 18 साल से लेकर 40 साल के बीच है तो ये सेशन आप मिस नहीं कर सकते सर, बिल्कुल भी इस सेशन में आप एक मिनट भी मिस नहीं कर सकते। लाखों का नुकसान है सीधा डायरेक्ट। और 40 के बाद वाले अगर आप हो तो मैं कहूंगा कि आपकी नेक्स्ट जनरेशन के लिए सेशन काम आएगा, क्योंकि अगर आपने वो गलती करी है तो आपकी नेक्स्ट जनरेशन भी करेगी ना, क्योंकि स्कूल कॉलेजेस में ये सब एजुकेशन नहीं दिया जाता जो आज हम के जो आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं। तो जब आपने वो एजुकेशन नहीं ली तो अपनी नेक्स्ट जनरेशन को भी आपने देने वाले, फिर वो भी वही सेम गलती करेगी। Property मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां पर मैक्सिमम लोग गलती करके ही सीखते हैं, लेकिन इस गलती की कीमत बहुत भारी पड़ती है, लाखों में, शायद कभी-कभी करोड़ों में। तो इतनी बड़ी गलती करने से आज बचाने का एजेंडा है मेरा आपको इस सेशन के जरिए। और सही इन्वेस्टमेंट क्या होता है, सही इन्वेस्टमेंट कहां करना चाहिए, वो भी बताने का मेरा इरादा है आपको। ठीक है, जनरली लोग जवानी में गलती कर लेते हैं, 20 से 30 साल की उम्र ऐसी होती है जो ज़्यादातर लोग गलती करते हैं Property में, और जब तक उनको एहसास होता है कि उन्होंने गलती कर दी तब तक बहुत पैसा उनका जा चुका होता है और हाथ में कुछ होता नहीं, अरे यार गलती कर दी, यहाँ तो पैसा लगाना ही नहीं था, ये जगह तो खरीदनी नहीं थी, ये फ्लैट तो खरीदना ही नहीं था। पछता के फायदा क्या, गया नुकसान तो हो गया ना, गलत तो कर लिया ना। काश हमने उस टाइम पे इस Property में इन्वेस्ट कर लिया होता, काश हमने वहां जमीन ले ली होती।
अज्ञानता की वजह से ही ऐसे फिर कास्ट निकल के आते हैं, है ना। देखो, पहले तो ये समझो कि प्रॉपर्टी जो होती है ना, तीन टाइप की होती है। एक होती है रियल प्रॉपर्टी, दूसरी होती है रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, तीसरी होती है कमर्शियल प्रॉपर्टी। हम समझेंगे कि कहां हमारे को इन्वेस्ट करना चाहिए, कहां सबसे ज्यादा एप्रिसिएशन, कहां सबसे ज्यादा रिटर्न निकाला जा सकता है। रियल प्रॉपर्टी होती है सर लैंड, जमीन, इसका कोई रिप्लेसमेंट ही नहीं है। जितना एप्रिसिएशन आप लैंड में ले सकते हो वो किसी भी दूसरी कैटेगरी में नहीं ले सकते, रेसिडेंशियल में नहीं ले सकते, कमर्शियल में नहीं ले सकते, जितना एप्रिसिएशन लैंड में ले सकते हो। ऑफकोर्स इन तीनों कैटेगरी की जब हम बात कर रहे हैं सर, लोकेशन मैटर करता है। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपने जिस लैंड में पैसा लगाया लगाया होगा उससे ज्यादा एप्रिसिएशन आपकी रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी का हो गया, या हो सकता है उससे ज्यादा एप्रिसिएशन कमर्शियल प्रॉपर्टी का हो सकता है। पॉसिबल है लोकेशन की वजह से। लोकेशन में उस उस लोकेशन में पता चले जिस लोकेशन में आपने फ्लैट ले रखा है उसके बगल में मोदी जी आकर के घर बनाने वाले हैं, तो फिर तो उस लोकेशन की कीमत तो रॉकेट की स्पीड से बढ़ेगी बढ़ेगी। लेकिन आमतौर पर 90% केसेस में लैंड में, जमीन में अगर आपने पैसा लगा दिया है सर, तो इसका कोई मुकाबला ही नहीं है। क्योंकि जमीन एक ऐसी चीज है, मैंने पिछले सेशन में भी कह रखा है कि जमीन एक ऐसी चीज है जिसको बनाया नहीं जा सकता। भगवान ने जितना बना के दे रखा है उतना ही फिक्स है, और जो भी चीज फिक्स है दुनिया में और डिमांड उसकी बढ़ती चली गई, सप्लाई लिमिटेड है, जमीन की सप्लाई तो लिमिटेड फिक्स, लेकिन पॉपुलेशन कब तक बढ़ती रहेगी? जब तक धरती है, जब तक दुनिया है, पॉपुलेशन लगातार बढ़ती बढ़ती रहेगी। यानी कि डिमांड इसकी बड़ी तेजी से बढ़ती ही रहेगी, बढ़ती ही रहेगी, कब तक? अनंत तक बढ़ती ही रहेगी। लेकिन सप्लाई अनंत तक लिमिटेड ही रहेगा, लिमिटेड क्या, फिक्स ही रहेगा। तो इसकी कीमत तो बढ़नी ही बढ़नी है। आज आपने अगर जम्मल जंगल में भी जमीन ले रखा है ना सर, निश्चिंत रहो, हो सकता है कि अभी तुरंत ना बढ़े, बहुत सालों से हो सकता है आपका रुका हुआ है, कीमत नहीं बढ़ रहा, लेकिन बढ़ेगा जरूर, ये तय है। लेकिन क्या ये चीज कमर्शियल रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी में कह सकते हैं? नहीं कह सकते, जरूरी नहीं है ऐसा। अच्छा, दूसरा रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी में आ जाते हैं। रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी में होता है फ्लैट, जिसको आप कह लो, या फिर कोई बना बनाया मकान जमीन से जुड़ा आप लेते हो। देखो, बना बनाया जो मकान होता है ना, मैं बात कर रहा हूं इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, रहने के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। रहने के पॉइंट ऑफ व्यू से आप कहीं भी रह लो भैया, फिर रहने में आदमी लग्जरी खोजता है। हम इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। अगर बना बनाया मकान में आप इन्वेस्ट करते हो ना, तो वो सौदा ठीक नहीं है। रीजन ये है कि जब आप मकान किसी को बेचोगे ना, बना बनाया मकान, तो हर आदमी जो लेता है मकान वो अपने हिसाब से उसको बनाना चाहता है, अपने हिसाब से कमरा, अपने हिसाब से ड्राइंग रूम, अपने हिसाब से हॉल, अपने हिसाब से पूजा रूम, सब अपने हिसाब से चाहता है। तो हो सकता है वो तुड़वा करके बनाए, तो उस केस में आपको कीमत अच्छी नहीं मिलेगी। अच्छा, दूसरी रही फ्लैट की।
तो फ्लैट में दिक्कत यह है कि भैया <laughs> इसकी सप्लाई बहुत तेजी से बढ़ रही है, बहुत तेजी से। अभी हमने बात करा ना, सप्लाई फिक्स थी जमीन की और डिमांड अनलिमिटेड बढ़ती रहेगी, तो इसीलिए जमीन की कीमत बढ़ेगी। फ्लैट के केस में जस्ट उल्टा है, जस्ट उल्टा। इसकी सप्लाई अनलिमिटेड है और सप्लाई बहुत तेजी से बढ़ रही है। जितनी तेजी से मुझे लग रहा है पॉपुलेशन नहीं बढ़ रही, उससे ज्यादा तेजी से फ्लैट के फ्लैट का सप्लाई बढ़, बढ़ रहा है। आजकल छोटे छोटे शहरों में भी फ्लैट का कल्चर शुरू हो चुका है। तो इसका अप्रिशिएशन कम है सर। अगेन फिर से यहाँ कमेंट बॉक्स में मत लिखना सर हमने सत्तर लाख का लिया था अस्सी लाख हो गया, आप कैसे कह रहे हो कम है। अरे भैया लोकेशन की बात मैं कह रहा हूँ, लोकेशन अगर कुछ कुछ लोकेशन ऐसे होते हैं जिनमें कुछ भारी भरकम काम होने वाला है, पता चला उस लोकेशन पर मेट्रो आने वाला है, उस लोकेशन पर कोई स्टेडियम बनने वाला है, कोई एयरपोर्ट बनने वाला है, आपके प्रधानमंत्री वहीं आके रहने वाले हैं, कुछ भी हो रहा है, तो उस लोकेशन की बात अलग है। लेकिन नाइन्टी परसेंट जगहों पर तो ऐसा नहीं होता, नाइन्टी परसेंट जगह तो अपनी स्पीड से ही बढ़ेंगे। तो फ्लैट का एप्रिसिएशन मैं कहता हूं कि सबसे कम है, सबसे कम, सबसे धीरे बढ़ता है। तीसरे टाइप की प्रॉपर्टी होती है कमर्शियल। कमर्शियल का मतलब होता है या तो ऑफिस हो गया या दुकान हो गया। यहां पे मेरी प्रेफरेंस दुकान की है, ऑफिस की कम है। ऑफिस या दुकान हालांकि दोनों अप्रिशिएटेड, अप्रिसिएशन अच्छी है, फ्लैट से तो दोनों ही आपको अच्छा रिटर्न देंगे, लेकिन कंपेरेटिवली ऑफिस और दुकान में अगर मैं कहूं तो दुकान ज्यादा अप्रिशिएट अप्रिसिएशन दे सकता है कंपेरेटिवली ऑफिस। कारण इसका यह है कि एक चीज समझिए कि ऑफिस जैसे है तो आज मान लो आपने किसी मार्केट एरिया में ऑफिस ले रखा है, उस मार्केट एरिया से पांच किलोमीटर दूर जाकर के आपको हो सकता है कि आधे रेट में ऑफिस मिल जाए, तो वहां पे जाकर के भी आप अपना ऑफिस में काम कर सकते हो आधे रेट में लेकर के, वहां भी आप एम्प्लॉय बुला सकते हो। यानी कि आपके धंधे पर, आपका जो मेन बिजनेस है ऑफिस में काम करके, उस पर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा अगर पांच किलोमीटर अंदर जाकर के भी आप ऑफिस लेते हो, और पांच किलोमीटर अंदर गए मार्केट से तो रेट आधा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दुकान के केस में फर्क पड़ जाएगा धंधे पर। मार्केट में अगर किसी हलवाई की दुकान है तो अगर वो एक लाख रुपए महीने की सेल कर पा रहा है, एग्जांपल ले लिया, ज्यादा भी कर सकते हो कम भी कर सकते हो, एक लाख रुपए महीने की अगर सेल कर पा रहा है मार्केट में किसी हलवाई की दुकान है सर, पांच किलोमीटर अगर वो अंदर चला गया तो हो सकता है उसकी सेल आधी हो जाए, पचास हजार की सेल हो जाए, क्योंकि अंदर पॉपुलेशन कम है, ठीक है। तो दुकान इसलिए अगर सही लोकेशन पर है तो उसकी उसका एप्रिसिएशन तेजी से है। डिमांड आदमी की दुकान अगर सही जगह पर है, क्योंकि दुकान में आप लोकेशन पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते ना। दुकान अगर मार्केट में चाहिए तो भैया मार्केट में चाहिए, दो किलोमीटर पीछे नहीं सरक सकते, सरक गए दो किलोमीटर तो धंधा आधा हो जाएगा। लेकिन ऑफिस के केस में दो किलोमीटर पीछे सरक गए तो कोई दिक्कत नहीं, धंधा नहीं आधा होने वाला। तो इसलिए ऑफिस इधर उधर थोड़ा पीछे भी हो तो चलेगा, इसलिए ऑफिस की एप्रिसिएशन कंपेरेटिवली दुकान के कम है। अच्छा, फ्लैट में फ्लैट में तो आदमी कहता है कि फिर बीस किलोमीटर दूर भी लेंगे तो क्या दिक्कत है, फैमिली को ही तो रखना है, है ना। तो इसीलिए सारा खेल डिमांड का है सर, सारा खेल डिमांड और उस लोकेशन का है। अगर उस लोकेशन से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा सकता तो उस लोकेशन पे जो चीज है उसकी वैल्यू बढ़ेगी। दुकान उस लोकेशन से कॉम्प्रोमाइज आप ऑफिस के केस में कर सकते हो, यानी कि उसका अप्रिसिएशन उससे कम है। अच्छा, फ्लैट के केस में उस लोकेशन से कॉम्प्रोमाइज तो कर ही करता ही आदमी, आदमी 50-50 किलोमीटर 100-100 किलोमीटर दूर रहने चला जाता है क्योंकि सस्ते में मिलेगा फ्लैट, तो इसका उसका अप्रिसिएशन और कम होगा। अच्छा, अब दूसरी चीज, एक चीज समझो, हवा में इन्वेस्टमेंट। हवा में इन्वेस्टमेंट मैं प्रेफर नहीं करता। क्या होता है हवा में इन्वेस्टमेंट? 20 फ्लोर पे ऑफिस ले लिया, 25 फ्लोर पे ऑफिस ले लिया, 20 फ्लोर पे खैर दुकान तो आप हवा में लोगे 20-25 फ्लोर 15 फ्लोर पे तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, दुकान तो हमेशा जमीन पे ही होना चाहिए। क्यों मैं कह रहा हूं हवा में इन्वेस्टमेंट? फ्लैट भी जैसे हवा में ही होता है आज के टाइम पे तो, हाँ, 15 फ्लोर, 20 फ्लोर, 25 फ्लोर, 30 फ्लोर, मुंबई जैसे जगह में जाओ तो 100-100 फ्लोर। लग्जरी एंजॉय करना है, खुद के लिए रहने के लिए लेना है, तब तो 100 फ्लोर पे लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एप्रिसिएशन इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू देख रहे हो तो 100 फ्लोर पे छोड़ो सर, जमीन पे आ जाओ, जमीन पे जो चीज है उस पे लगाओ, दुकान में या फिर ऑफिस भी जमीन पे है तो वो बेटर है। 100 फ्लोर पे इन्वेस्टमेंट का मतलब नहीं है। फिर से मैं बोल रहा हूं, लोकेशन मैटर्स। मुंबई जैसी जगह में अगर कोई एकदम समंदर वाला एरिया है, एकदम 100वें फ्लोर पे चढ़ते ही समंदर दिख रहा है, तो उसका एप्रिसिएशन तेजी से होगा। लेकिन कितने जगहों पे समंदर है भैया, 90% केसेस में नहीं है, तो मैं हम उनकी बात कर रहे हैं ना। अब मुद्दे पर आते हैं कि वेल्थ कैसे बनाना है। कंसर्न यही है ना, वेल्थ बनाना है हमको प्रॉपर्टी से। तो पहली चीज हमने ये समझ ली कि हमारे को कौन सी कैटेगरी में प्रॉपर्टी में जाना है। लैंड में चले जाओ तो अच्छा है, सबसे अच्छा है, लेकिन वेल्थ बनाने में समय लगेगा उससे। मैं चूज करूंगा दुकान, ऑफिस में नहीं, दुकान। दुकान में वेल्थ जल्दी बनाया जा सकता है और मोटा पैसा आपको नहीं चाहिए। आप लोन की मदद से, ईएमआई की मदद से वेल्थ बना सकते हो। लोन तो मिल ही जाएगा, हर किसी के पास 50 लाख, करोड़, 2 करोड़ नहीं होता तो, और जमीन पर आपको लोन भी नहीं मिलता। जमीन खरीद लिया तो उस पर बनाने के लिए आपको लोन मिल जाता है, जमीन खरीदने के लिए नहीं मिलता। तो जमीन खरीदने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए तो। लेकिन दुकान एक ऐसी चीज है जिस पर आपको लोन मिल जाता है। आगे बढ़ने से पहले जरा एमस्टॉक के बारे में बात कर लेते हैं। तो एमस्टॉक बेसिकली जाना जाता है अपने Zero Brokerage के लिए। Zero Brokerage ऑप्शंस पर, Intraday पर, फ्यूचर पर, Delivery पर, करेंसी पर, सब पर Zero Brokerage. और एमटीएफ अगर आप लेते हैं तो 6.99% से एमटीएफ शुरू हो जाता है। 2.5 lakh users in zero brokerage revolution. Achievement की बात करें तो 1,40,000 करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर है, 260 करोड़ एमटीएफ बुक, 12 करोड़ से ज्यादा ट्रेड, 72 करोड़ से ज्यादा लोगों के सेव कराए हैं इन्होंने पिछले 3 महीने में। ऐप की रेटिंग 4 स्टार है, 1320 करोड़ से ज्यादा रिटेल क्लाइंट होल्डिंग है और पिछले एक साल में जब से एमस्टॉक शुरू हुआ है 2.5 लाख से ज्यादा पेड अकाउंट है इनके पास, 8 मिलियन से ज्यादा ऐप डाउनलोड है, 4 स्टार ऐप की रेटिंग है, 1 क्लिक पे ऑर्डर प्लेसमेंट हो जाता है, 71% एक्टिव ट्रेडिंग क्लाइंट है, ये बहुत बड़ी बात है। अब जरा प्राइसिंग की बात कर ले तो प्राइसिंग में आपको एक ट्रिपल नाइन का ऑप्शन अगर आप लेते हो तो इस ट्रिपल नाइन के ऑप्शन में Zero brokerage for life time across product, सारे ही प्रोडक्ट पर आपको ZERO Brokerage लगता है, वो चाहे Delivery हो, Intraday हो, करेंसी हो, IPO हो, Mutual Fund हो, FnO हो, किसी पर भी कोई ब्रोकरेज नहीं लगता। दूसरा ऑप्शन है 149 का। 149 में ZERO Brokerage आपको लाइफ टाइम तक मिलेगा Delivery पर, Mutual Fund पर, IPO पर, लेकिन ये लिमिटेड पीरियड ऑफर है। यहां पर आपको 20 रुपए देना होगा ब्रोकरेज Intraday पर, FnO पर, करेंसी पर, ठीक है। इसके साथ अगर आप डीमैट अकाउंट पर ट्रिपल नाइन का ऑप्शन चूज करते हो तो आपको लाइफ टाइम तक कोई भी मेंटेनेंस चार्ज नहीं देना है। अदरवाइज आपको एक सौ बीस रुपए क्वार्टरली एज एएमसी डीमैट अकाउंट पर देना होगा। एमस्टॉक मिराए एसेट का पार्ट है जो कि बहुत बड़ा ग्रुप है। एमस्टॉक के बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, आप एक्सप्लोर कर सकते हैं एमस्टॉक को। अब मैं उन लोगों से बात करना चाहूंगा जो 20 साल, 22 साल, 25 साल, 26 साल की उम्र में होम लोन के प्रेशर में दब जाते हैं। अपने पड़ोसी को देख लिया, इधर उधर को देख लिया, बाबूजी कह रहे हैं भैया अब तुम्हारी नौकरी लग गई, अब घर ही ले लो, शादी में दहेज मोटा मिलेगा, अगर अपना घर होगा लड़की का, अब इस चक्कर में होम लोन लेकर के घर ले लिए। अरे बाबूजी कह रहे हैं हम क्या बताएंगे लड़की वाले को, लड़का अपना घर नहीं है, दिल्ली में रह रहा, अपना घर होगा तो समझ रहे हो तुम्हारा वैल्यू बढ़ जाएगा। <laughs> तो इस चक्कर में होम लोन में फंसे। तो कई फैक्टर होते हैं। आदमी आज फैशन बन चुका है अपना घर होना, शहरों में है तो भैया अपना घर होना चाहिए। मुझे आज तक समझ नहीं आया, आया कि क्यों होना चाहिए। हाँ होना चाहिए, अगर आपके पास पैसा है, इतनी औकात है तो लो ना, फिर कौन रोक रहा है। लेकिन औकात है नहीं और झूठ मूठ का दिखाने के लिए हम लग्जरी फ्लैट में रह रहे हैं, इसका मतलब मुझे आज तक समझ नहीं आया। तो अच्छा हाँ, मुद्दे से कई बार मैं भटक जाता हूँ, इमोशनल हो जाता हूँ, तो समझने की कोशिश करना भैया। मैं देखो ये इसलिए होता है कि मैं आसपास लोगों को जब देखता हूँ ना ये सब करते हुए, मुझे बड़ी हंसी आती है। मैं कहता हूँ कितने बेवकूफ़ हैं ये लोग, किस हद तक कितने बेवकूफ़ हैं लोग, समाज के दिखावे से इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हैं, इनको कितनी चिंता है इस बात की कि ये क्या सोचेगा मेरे बारे में, ये क्या कह देगा मेरे बारे में, ये कहीं गरीब ना मेरे लोग समझ ले, और कितनी चिंता है इस बात की। खुद को अमीर दिखाने के लिए अपना बेड़ा गर्क कर लेते हैं, खुद को दिखा मतलब मैं पैसे वाला हूं, ये दिखाने के लिए बैंक बैलेंस का हमेशा खाली रहता है। अरे तुम नहीं दिखाओगे कि तुम्हारे पास पैसा चलो कम है, वो सोच ही लेगा, क्या फर्क पड़ेगा तुमको बैंक में। लेकिन 100 करोड़ में पड़ा है तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। अगर अंदर से गर्मी, अंदर से चौड़ा चौड़ में रहते हैं और 100 करोड़ में क्या खोगेगा, दो, दो तमाचा मारते हुए निकलो। तो जितने नए नवेले लोग आ, होम लोन के चक्कर में फंसते हैं, सर मैं कहूंगा थोड़ी देर रुक जाओ, कुछ साल रुक जाओ। अच्छा मान लेता हूं <clears throat> 50 लाख रुपए का फ्लैट लेने का आपका प्लान है, और 50 लाख का फ्लैट अगर आप लेते हो तो 40 लाख का लोन तो कराओगे ही, 10 लाख आप डाउन पेमेंट करोगे, रजिस्ट्री वजिस्ट्री का तो अलग से ही दोगे, उसका तो लोन होगा नहीं। तो 40 लाख का अगर आप लोन लेते हो और 8-9% पे आपको लोन मिल जाता है, 8.5-9% के आसपास, तो तकरीबन ईएमआई आएगी सर 35,000 रुपए 20 साल के लिए। तो 35,000 रुपए ईएमआई आप देने को तैयार हो ना, मैं कहूंगा थोड़ा सा अपनी लाइफस्टाइल को कुछ 5 साल के लिए कॉम्प्रोमाइज करो। कॉम्प्रोमाइज करो मतलब थोड़ा सा कम ही स्टैंडर्ड में रहोगे तो क्या बिगड़ जाएगा? कुछ नहीं बिगड़ेगा ना, लेकिन फायदा बहुत हो जाएगा, मुनाफा बहुत हो जाएगा, तगड़ी कमाई का ऑप्शन बन जाएगा। और पूरा कैलकुलेशन के साथ समझाता हूं मैं क्या बात कर रहा हूं, क्यों बात कर रहा हूं। उसके लिए मैं जरा अपना स्क्रीन आपके सामने ले आता हूं ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊं। ठीक है, जरा थम लीजिए, रोक लीजिए। हाँ, अब आ गई आपके आपके सामने मेरी स्क्रीन। तो इस स्क्रीन पर देखो मैंने कुछ बही खाता लिखा हुआ है, ध्यान से समझिएगा सर। मैंने आपको क्या कहा कि 50 लाख का लोन आप, सॉरी 40 लाख का लोन जो ले रहे हो, पैंतीस पैंतीस हजार रुपये ईएमआई आएगा सर। उसको थोड़ा सा रोक करके आप पचास चालीस लाख का लोन लो, पैंतीस हजार की ईएमआई पर आओ, लेकिन रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी में नहीं, फ्लैट में नहीं, दुकान में लगाओ सर। और आप दस हजार रुपये Rent दे करके किसी नॉर्मल से एरिया में रह लो कुछ समय के लिए। तो पैंतीस हजार रुपये अगर दुकान में आपका ईएमआई जा रहा है दुकान के लिए, और दस हजार रुपये उधर आप Rent पे देख रहे हो, तकरीबन पैंतालीस हजार आपका खर्चा हो रहा है। पैंतीस हजार आप खर्चा करने के मूड में थे ही फ्लैट लेकर के, मैंने दस हजार और बढ़ा करके पैंतालीस हजार आपका खर्चा कर रहा है, उतना आप मैनेज कर सकते हो मुझे लगता है, नहीं कर सकते हो तो करो, ठीक है। तो पैंतीस हजार रुपये दुकान में ईएमआई दे करके क्या फायदा है, जरा ध्यान देखो, ध्यान देना सर। पांच ही साल तक ये ईएमआई लेगा आपका दुकान से, हालांकि बीस साल का लोन है, लेकिन ये ईएमआई दुकान वाला आपसे लेगा सिर्फ पांच ही साल तक। पांच साल के बाद तो ये कमा के देने लग जाएगा, और उसके अगले पांच साल बाद तो आपको ये एक और दुकान की ईएमआई देने लग जाएगा। ध्यान से समझिएगा, अभी जो समझा रहा हूं आपको। स्क्रीन दिख रही है ना मुझे? चैट पे लिखिए यस, चैट पे लिखिए यस, चैट पे लिखिए यस, जल्दी से। देखो एक कॉलम मैंने लिखा है, ये जो दुकान आप ले रहे हो सर, उस पैंतीस हजार रुपए Rent यानी कि पचास हजार का, पचास लाख का जो दुकान है, उस पचास लाख के दुकान को जब आप Rent पे लगाओगे ना तो आपको पच्चीस हजार Rent मिल जाता है। अगेन ये भी लोकेशन पे डिपेंड करता है। मैंने एक और वीडियो करी थी प्रॉपर्टी Rent और उस पर, तो कुछ लोगों का कमेंट आया था, साठ लाख की प्रॉपर्टी की मैंने बात करी थी, उसमें साठ लाख की प्रॉपर्टी में मैंने बताया था चालीस हजार रुपये Rent आ जाता है। तो कुछ लोगों का कंसर्न था कि साठ लाख की प्रॉपर्टी पे चालीस चालीस हजार का Rent कहाँ आता है। मैं कहता हूं सर नोएडा एक्सटेंशन में कभी विजिट कर लो, नोएडा एक्सटेंशन में आपको कई सारी ऐसी प्रॉपर्टी हैं, साठ लाख की प्रॉपर्टी, साठ लाख का दुकान सर आपको पचास हजार भी Rent मिल जाएगा अगर अच्छे से आपने डेकोरेट वगैरह कर रखा है तो, नहीं तो चालीस हजार तो मिल ही जाता है। कई सारे ऑप्शंस हैं सर, लोकेशन का सारा खेल है, क्योंकि नोएडा एक्सटेंशन एक ऐसा एरिया है, प्रमोशन नहीं कर रहा मैं, नोएडा एक्सटेंशन एक ऐसा एरिया है जो कि बहुत तेजी से डेवलपिंग एरिया है। या भारत में किसी भी एरिया में चले जाओ आप, मुंबई, दिल्ली या किसी भी जगह पर, जो बहुत तेजी से डेवलपिंग एरिया है ना सर, वहां पर आपको रेंटल बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूं कि पचास लाख का अगर दुकान आप डेवलपिंग एरिया में ले रहे हो तो आपको पच्चीस हजार रुपए, सॉरी पचास लाख का दुकान ले रहे हो तो पच्चीस हजार रुपए मंथली Rent आने लग जाता है। ज्यादा भी आ सकता है किसी और किसी अच्छी प्रॉपर्टी में अगर कर दिया तो। पच्चीस हजार मैं मान रहा हूं। अच्छा, पच्चीस हजार रुपए यहां देखो मैंने Rent लिखा है और ईयरली इंक्रीमेंट। सर पहले साल आपको पूरे हर महीने पच्चीस हजार रुपए Rent आ रहा है, ठीक है, और आपकी ईएमआई जा रही है पैंतीस हजार रुपए, दस हजार रुपए एक्स्ट्रा फालतू जा रहा है आपका, दस हजार रुपए फालतू उधर जा रहा है आपको, दस हजार रुपए आपको Rent में जा रहा है, बीस हजार रुपए फालतू जा रहा है आपका।
सर सेकेंड ईयर इस पे दस परसेंट इंक्रीमेंट होगा, दस परसेंट इंक्रीमेंट होकर के यह सत्ताईस हजार पांच सौ आपको मिलने लग जाएगा अगले साल से हर महीने। सर तीसरे साल ये तीस हजार दो सौ पचास हो जाएगा, चौथे साल ये तैंतीस हजार दो सौ पचहत्तर हो जाएगा और पांचवें साल छत्तीस हजार दो सौ पचहत्तर मिलने लग जाएगा आपको हर महीने इसका Rent. सर ध्यान देना, पांचवें साल छत्तीस हजार दो सौ पचहत्तर, यानी कि आप ईएमआई कितना दे रहे थे, पैंतीस हजार, और आपको रेंटल कितना आने लग गया, छत्तीस हजार। सर आप क्रॉस कर गए ना। अब यानी कि पांचवें साल ऑनवर्ड्स आपको अपनी जेब से ईएमआई नहीं देने का, बिल्कुल नहीं देने का। अच्छा, पांच साल में जहां नौकरी चाकरी कर रहे हो, धंधा पानी जो भी आपका काम है, उधर भी थोड़ा बढ़ेगा, उधर भी इनकम उनकम होगी, वो सब साइड रखो, वो सब अपना एंजॉयमेंट जो जो करना है करो, S I P S I P जो करना है, जहां पे इन्वेस्ट करना है, सोना चांदी खरीदना है, उस इनकम से खरीदो। इस इनकम को थोड़ा अलग रखो, इस इनकम को पूरा कैसे मैनेज करना है समझाता हूं। यानी कि पांचवें साल से ये प्रॉपर्टी अपना खर्चा खुद ही निकाल रही है, आपसे नहीं मान मांग रही है, ठीक है। अब छठे साल से यह प्रॉपर्टी अपना खर्चा भी निकाल रही है और आपको देना भी शुरू कर दे रही है। हालांकि पांचवें साल से देना शुरू कर दी, हर महीने हजार रुपए एक्स्ट्रा, लेकिन छठे साल से थोड़ा ज्यादा आपको देने लग गई। सर छठे साल ये दस परसेंट इंक्रीमेंट हो गए, उनचालीस हजार नौ सौ आपको Rent मिलने लग जाता है। फिर सातवें साल तैंतालीस हजार, आठवें साल अड़तालीस हजार, नौवें साल तिरपन हजार, दसवें साल अट्ठावन हजार रुपए आपको Rent मिलने लग गया है सर। यानी कि एक चीज समझो सर, ध्यान से समझिएगा आप। सर आठवें साल जब आपको, सॉरी छठे साल जब आपको उनचालीस हजार रुपये Rent मिल रहा है, यानी कि चार हजार रुपये मंथली आपको फालतू मिल रहा है ना। फालतू कहने का मतलब पच्चीस हजार आपका ईएमआई उधर जा रहा था, तो पच्चीस हजार जो एडजस्ट हो रहा है, तो चार हजार एक्स्ट्रा मिल रहा है ना। अब यहां पे ये जो चार हजार एक्स्ट्रा मिल रहा है ना सर, इसको अय्याशी में खर्च नहीं करने का, नहीं अय्याशी नहीं करने का, कपड़ा इतना खरीदने लगा तो मजा आ गया, बढ़िया जगह रहने लग जाएंगे। नहीं, रहने में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज ही करो, समाज को सोचने दो गरीब है, कुछ फर्क नहीं पड़ता आपका, क्योंकि जब बुरा समय आएगा ना, जब खराब समय आएगा ना, कोई एक रोटी देने को नहीं आएगा आपको। तो समाज आपके सामने कुछ भी सोचे, आपके बारे में कुछ भी सोचे, रत्ती भर आपको फर्क नहीं पड़ता सर, और पड़ना चाहिए भी नहीं, क्योंकि आप अंत समय में, बुरे समय में आपके साथ अगर कोई खड़ा है तो आपका परिवार खड़ा है। आपको उस परिवार के बेहतर भविष्य के लिए इतना तो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। कोई आपको गरीब सोच ले तो आपकी बेइज्जती हो जाएगी, घंटा फर्क नहीं पड़ता उससे, सोच ले, ठीक है। तो चार हजार रुपए फालतू आ रहा है, बारह, चार हजार इंटू बारह हर महीने आ रहा है ना चार हजार फालतू। सर इसको करो एसआईपी। एसआईपी करने के लिए एंजल वन का मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। एसआईपी किसी भी Mutual Fund में कर सकते हैं। Mutual Fund अगर नहीं समझ में आता तो बेधड़क इंडेक्स फंड में कर दो। वॉरेन बफे कहते हैं Mutual Fund अगर आपको नहीं समझ में आता, इन्वेस्टिंग में नए हो तो इंडेक्स फंड, किसी भी इंडेक्स फंड में चूज कर लो यार। कोई अच्छा सा एचडीएफसी का चूज कर लो, एलआईसी का चूज कर लो, यूटीआई का चूज कर लो, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपनी मर्जी से किसी भी इंडेक्स फंड में कर दो। क्योंकि इंडेक्स फंड की अच्छी बात यह है कि भारत के टॉप के पचास कंपनियों में इन्वेस्ट करता है, तो रिस्क जितना है सारे इंडेक्स फंड में लगभग बराबर ही होता है। हमने पिछले वीडियो में बात भी करी थी कि 10 साल का आपको डेटा दिखाया था, सारे इंडेक्स फंड लगभग आपको 13% से ऊपर का ही रिटर्न दे रहे थे 10 साल में। तो किसी भी इंडेक्स फंड में चले जाओ। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर कौन से इंडेक्स फंड में जाओ, अरे किसी भी चले जाओ भैया, इंडेक्स फंड का तो फिक्स है, वो टॉप के 50 कंपनियों में ही डालेंगे, फिर काहे इतना टेंशन ले रहे हो। हाँ, Mutual Fund में समझ में आता है किसमें डाले किसमें ना डाले, वो थोड़ा सा एनालिसिस वाला काम है, समझने वाला काम है, लेकिन इंडेक्स में तो किसी में भी चले जाओ, ठीक है। तो ये जो 4000 रुपये फालतू आपका आ रहा है ना हर महीने, सर इसको करो एसआईपी, इंडेक्स फंड में या Mutual Fund में, आपकी मर्जी। एंजल वन से करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, ठीक है। अगला साल यानी कि सातवां साल सर आपको 8000 रुपये फालतू आ रहा है, और 8000 रुपये, अच्छा स्टेप अप एसआईपी बोलते हैं उसको। हर साल अपना पहले साल अपने 4000 रुपये महीना दिया एसआईपी में, अगले साल 8000 रुपये महीना कर दो, सर कंपाउंडिंग का भयानक रिजल्ट मिलेगा आपको। 8000 रुपये कर दो, उसके अगले साल आठवें साल सर 13 साल आपका फालतू बच रहा है, तो 13,000 रुपये आप कर दो एसआईपी में, हर महीने आपका 13,000 जाने लग जाए। सर नौवें साल 18,000 फालतू होने लग गया, तो नौवें साल 18,000 हर महीने एसआईपी में डालना। दसवें साल 23,000 रुपये फालतू आपका आने लग गया, सर 23,000 रुपये हर महीने एसआईपी में करते रहे, चले, करते चले जाओ। आप अगर ये कैलकुलेशन निकालोगे ना, ये 5 साल का, छठे साल से या 10वें साल तक, सर ये कैलकुलेशन तकरीबन एसआईपी आपको दे देगा लगभग 9 लाख 10 लाख रुपए के आसपास, 13% के आसपास अगर आप देखो 9-10 लाख रुपए आपको दे देगा ये। तो क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड अगर यहीं देखो आप, तो साल का आपको 48,000 रुपए यहां पे छठे साल में मिला पूरे साल का। ये विदाउट इंटरेस्ट की बात कर रहा हूं, एसआईपी में डालोगे तो कम इंटरेस्ट इस पे ऐड होगा। आपको सातवें साल पूरे साल मिलाकर के 96,000 मिला, आठवें साल पूरे साल मिला के 1,56,000 मिला, नौवें साल आपको पूरे साल मिला के 2,16,000 मिला, दसवें साल 2,76,000 रुपये मिला। ये फालतू की बात कर रहा हूं, वो 35,000 रुपये हटा करके जो आपका ईएमआई में कट रहा है उसके अलग की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो इन सबको मिलाओगे ना सर, इंटरेस्ट लगा करके कंपाउंडिंग वाला आपको लगा के तकरीबन नौ दस लाख, नौ दस लाख रुपए बन जाएगा। एसआईपी देखो समय का खेल है, कंपाउंडिंग समय का खेल है। इसी को आप लंबे समय तक कर दो, 20 साल तक छोड़ दो, फिर तो इतना बड़ा फिगर निकल के आएगा कि आप कह नहीं सकते। लेकिन हमारा वो एजेंडा नहीं है, थोड़ा अलग एजेंडा हम कर रहे हैं। दस साल बाद, सॉरी पांच साल बाद, पांच साल में अगर आप ये सारा पैसा निकालते हो तो लगभग आपको 9-10 लाख रुपए मिल जाता है। इस 9-10 लाख रुपए का क्या करना है ध्यान से समझिए सर। इस 9-10 लाख रुपए को ना एक और 50 लाख का दुकान का डाउन पेमेंट कर दो। किसी और लोकेशन में देखना जो उस वक्त डेवलपिंग एरिया हो, थोड़ा आगे बढ़ जाओ, इधर तो चले जाओ, उस वक्त जो डेवलपिंग एरिया हो, अच्छी लोकेशन देख करके 50 लाख का एक और दुकान ले लो, और 50 लाख का दुकान लो, फिर लोन पे लो, फिर 40 लाख का लोन मिलेगा, मतलब 10 लाख रुपए डाउन पेमेंट करना है तो 10 लाख का डाउन पेमेंट आपको यहां से जुगाड़ हो गया। अब ध्यान से समझो सर, ये 10 लाख का डाउन पेमेंट के लिए आपको खर्चा कहां से मिला? उसी दुकान से। अच्छा, ये जो 10 लाख का डाउन पेमेंट करने के बाद जो इसकी ईएमआई जाएगी 35,000 रुपए, ये कौन देगा सर? यही दुकान देगा, क्योंकि अब 11वें साल से देखो आपको 64,000 रुपए आपका Rent हो चुका है दस परसेंट इंक्रीमेंट के हिसाब से, यानी कि तीस हजार रुपए अब मंथली आपको फालतू बचने लग गया है। तो पांच हजार और मिला करके छठे साल का, उसी एक साल का कॉम्प्रोमाइज है, अगले साल तो ये चालीस हजार बचने लग जाएगा आपको। देखो तो आपका डाउन पेमेंट का भी खर्चा उस पहले दुकान ने निकाला, अगले दुकान का। फिर से समराइज करता हूं, कहीं ज्यादा तेज तो नहीं बोल रहा, जल्दीबाजी में तो नहीं समझा रहा मैं, जरा बताओ मुझे कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स से समझा पा रहा हूं ना मैं? सर पांच साल तक उस दुकान की ईएमआई आपने अपनी जेब से भरी, ठीक है। पांच साल बाद आपको अपनी जेब से कुछ नहीं देना उस दुकान के लिए। पांच साल बाद उस दुकान का ईएमआई का खर्चा वो दुकान खुद निकाल रहा है, ठीक है। और दसवें साल बाद उस वही दुकान आपको एक नई दुकान का डाउन पेमेंट भी दिया, एक नई दुकान का ईएमआई भी देने लग गया, आपकी जेब से नहीं जा रहा है ना। मजेदार बात, यानी कि अब अभी से ग्यारहवें साल, अगर आप पच्चीस साल के भी हो तो पैंतीसवें साल में, अगर आप अभी पच्चीस साल के हो तो आपकी एज के पैंतीसवें साल में सर आप दो दुकान के मालिक बन चुके होंगे, दो दुकान के। और मजे की बात यह है कि उन दोनों दुकान की ईएमआई आपकी जेब से नहीं जा रही, आपकी सैलरी या आपका जो भी बिजनेस है उधर से नहीं जा रहा, ये सेल्फ फंडेड है, अपना ही निकाल रहा है। बच्चे जवान हो चुके हैं, अपना खर्चा खुद निकाल रहे हैं, दुकान अब जवान हो चुका है। कितना मजेदार बात है। अब देखो, हम पहले वाले दुकान का हमने कैलकुलेशन यहां पे लिखा है। सर बारहवें साल आपको चालीस हजार रुपये फालतू दे रहा है हर महीने, तेरहवें साल सैंतालीस हजार रुपये फालतू दे रहा है हर महीने, चौदहवें साल आपको पचास हजार फालतू दे रहा है हर महीने, और पंद्रहवें साल आपको पैंसठ हजार फालतू दे रहा है। अच्छा, यहाँ पे कुछ कई सारे फिगर्स मैंने राउंड फिगर में लिए हैं, तो जब आप कैलकुलेटर में करोगे ना तो थोड़ा आपको इधर उधर फर्क मिलेगा, या हो सकता है कुछ गलती भी मेरे से भी हो सकती है, सबसे होती है, तो वो आप उतना समझना, लेकिन ये लमसम फिगर यही पहुंचेगा जो हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो पंद्रहवें साल आपको सर पैंसठ हजार रुपये फालतू दे रहा है, पैंसठ हजार रुपये फालतू, और पंद्रहवें साल उसी दुकान का Rent सर चौरानवे हजार रुपये हो चुका है। अच्छा, एक बात ध्यान से समझना सर, हमने हर हर साल दस परसेंट यहां पे बढ़ाया ना, यहां पे हो सकता है कि आपके लोकेशन पे अगर अच्छा काम हो रहा है तो ये दस परसेंट नहीं ज्यादा अप्रिसिएशन मिल जाए, या हो सकता है उस लोकेशन पे कुछ गड़बड़ी हो गई या बगल में कोई ऐसा लोकेशन हो गया वहां ज्यादा तेजी से काम हो रहा है, तो ये अप्रिसिएशन ऊपर नीचे भी हो सकता है, उस चीज को भी आप कंसीडर करें। ऐसा फिक्स नहीं है कि दस होना ही है, लेकिन इन नॉर्मल केस, ठीक ठाक केस में दस परसेंट तो होता है, ठीक। चौरानवे हजार आपको Rent दे रहा है, क्या ये फ्लैट के केस में कभी ऐसा होता? सर फ्लैट की तो <laughs> एप्रिसिएशन कई बार तो पांच साल तक होता ही नहीं है। फिर लोकेशन पे बात कर रहा हूं मैं, लोकेशन अच्छी हुई तो जल्दी हो जाता है, नॉर्मल केसेस में पांच पांच साल तक होता ही नहीं है, और अगले पांच सात साल दस साल तक तो जितना अप्रिसिएशन हो गया उसके बाद वो बढ़ता ही नहीं है, क्योंकि उससे ज्यादा फैसिलिटी का फ्लैट बिल्डर पांच किलोमीटर आगे बढ़ के दस किलोमीटर आगे बढ़ करके वहां डेवलप कर रहा होता है, तो आदमी की प्रेफरेंस उस नए वाले एरिया में होती है, क्योंकि उससे ज्यादा बढ़िया फ्लैट मिल रहा है, और जितनी अप्रिशिएटेड वैल्यू वो ओनर उस फ्लैट का मांग रहा होता है पुराने वाले का, उतनी ही वैल्यू में या उससे कम वैल्यू में बिल्डर आपको उसको नया फ्लैट दे रहा होता है, ज्यादा अम्यूनिटीज के साथ, ज्यादा फैसिलिटीज के साथ, तो नया आदमी वहां जाना प्रेफर करता है। तो अप्रिसिएशन खतरे में है फ्लैट का, लेकिन दुकान के साथ तो ऐसा नहीं है, दुकान की तो बढ़नी बढ़नी है। मैंने जैसे बताया दुकान पे कॉम्प्रोमाइज करने, क्योंकि दुकान में खेल लोकेशन क्राउड का है। दुकान आदमी पांच किलोमीटर अंदर जाके नहीं खरीद सकता, क्योंकि पांच किलोमीटर अंदर गया तो उसकी सेल घट जाएगी। लेकिन फ्लैट तो पांच किलोमीटर अंदर जाके ले सकता है, फ्लैट तो पचास किलोमीटर अंदर पीछे जाकर के ले सकता है, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। ठीक है, ये याद है ना फंडा शुरुआत में जो बताया। तो इसीलिए दुकान की एप्रिसिएशन होती ही रहती है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आजीवन होता ही रहेगा, एक टाइम पे तो इसका भी सैचुरेशन पॉइंट आएगा जहां से अब एप्रिसिएशन बंद हो जाएगा, उससे एप्रिशिएट नहीं होगा, क्योंकि नए नए दूसरे एरियाज में डेवलपमेंट हो रहा है तो वहां एप्रिशिएट होगा। लेकिन कितने समय तक एप्रिशिएट होगा सर? जितने समय में फ्लैट का एप्रिसिएशन रुक जाता है उससे ज्यादा समय तक ऑफिस का एप्रिसिएशन होता रहता है, और उससे भी ज्यादा समय तक दुकान का एप्रिसिएशन होता रहता है। सबसे लंबे समय तक एप्रिसिएशन आपको दुकान ही देगा। हाँ, अगर लैंड की बात करो तो लैंड की बात तो करो तो दुनिया जब तक है, आपके मरने के बाद भी दुनिया जब तक है वो तब तक ही अप्रिशिएट होता रहेगा। ठीक है, तो फ्लैट की सॉरी लैंड की तो बात ही अलग है, जमीन की तो बात ही अलग है, उसको तो रेस से बाहर ही रखो। तो हमारे रेस में फ्लैट है, ऑफिस है और दुकान है, तो दुकान विनर है। ठीक, इतना समझ में आ रहा है? यहां पे देखो सर, आपको पंद्रहवें साल में सात लाख अस्सी हजार एनुअली कमा के दे रहा है ये, चौदहवें साल में छह लाख, तेरहवें साल में पांच लाख चौंसठ हजार और बारहवें साल में चार लाख अस्सी हजार, ग्यारहवें साल में तीन लाख साठ हजार। अब ध्यान से समझिए, मैं इस रिकॉर्डिंग को ऑफ कर देता हूं, इसको भी हमने हटा दिया। अभी से दस साल बाद आपका पहला वाला दुकान इतना लायक हो चुका है कि आपके नए दुकान की ईएमआई और डाउन पेमेंट दोनों निकाल के दे रहा है। सर उसके अगले पांच साल बाद, यानी कि अभी अगर आप पच्चीस के हो तो आपके पैंतीस होते होते आपके दुकान ने ईएमआई भी देना शुरू कर दिया और डाउन पेमेंट देना शुरू कर दिया। उसके पांच साल बाद, यानी कि आप जब चालीस के हो चुके होगे, तो चालीस के बाद सर आपका जो नया दूसरा दुकान है ना, वो दूसरा दुकान भी इस लायक हो गया कि आपको तीसरे दुकान की ईएमआई और तीसरे दुकान का रेंटल, सॉरी ईएमआई रेंटल और डाउन पेमेंट भी निकालने लायक हो जाए, अगर आप पैसे का सही मैनेजमेंट करते हो तो। तो मैं कहूंगा सर, फ्लैट लेने की इतनी ही चुल्ल है, लग्जरी में रहने का इतना ही चुल्ल है, तो पहले थोड़ा पैसा बना लो, उसके बाद अपना ही चुल्ल पूरा करना। लेकिन जब तक पैसा नहीं है, दूसरों को दिखाने के लिए अपनी जिंदगी और अपने परिवार की जिंदगी खराब मत करो, ठीक है? क्योंकि जिसको दिखाने के लिए आप ये खर्चे करते हो ना, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अमीर हो या गरीब हो। ये सब आप ही के मन का खेल है कि हम अमीर दिखेंगे तो उसको खुशी होगी, उसको अच्छा लगेगा, आपकी इज्जत बढ़ जाएगी, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता।
आप भूखे हो या आप खा रहे हो, आप पनीर खा रहे हो या नमक रोटी खा रहे हो, सर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। इस बात को समझो, क्योंकि दुनिया इसी चीज में बर्बाद है, दूसरों को दिखाने में ही। पैसा 500 रुपए का, का जूता पहनने के लायक बैंक में पड़ा है, लेकिन खरीदेंगे 5000 का। क्रेडिट कार्ड है ना, ईएमआई लगा करके ले लेंगे। पर्सनल लोन लेकर के घूमने जाएंगे स्विट्जरलैंड। क्यों? क्योंकि ऑफिस वालों को दिखाना है। ऑफिस वाले नहीं तो ताना मारेंगे, अरे तुम कहीं घूमने जाते ही नहीं हो, गरीब हो क्या? और हमको बताना है कि हम गरीब नहीं है, तो लोन लेकर के हम स्विट्जरलैंड तो जाएंगे परिवार के साथ, Instagram से फोटो डालेंगे, और इसी चक्कर में तुम जिंदगी भर गरीब रहते हो। सर रिटायरमेंट होते होते ना आपके पास इतना अच्छा Property से Wealth बन चुका होगा कि जब रिटायर हो गए ना तो पैसे का आपको सोचना नहीं पड़ेगा बिल्कुल। आप रेंटल इनकम सर बहुत बहुत तगड़ा एसेट है। रेंटल इनकम एक ऐसा इनकम है जिसके लिए आपको हाथ पैर नहीं मारना पड़ता, मेहनत नहीं करना पड़ता। और ये रेंटल इनकम जब कल को मर गए तो परिवार के लिए जब छोड़ के जाओगे तो परिवार वाले दिन में 4 बार अगरबत्ती जलाएंगे आपके फोटो पर, बहुत बढ़िया काम करके गए बाबूजी। और उसके फिर पोते आएंगे, दादा जी की वजह से हमारा ये 5-6 दुकान चल रहा है, यहाँ से रेंटल इनकम आता है। रेंटल इनकम का कोई जोड़ ही नहीं है सर, टोटल पैसिव, इससे तगड़ा पैसिव इनकम कुछ हो नहीं सकता। और रेंटल इनकम का जुगाड़ जिसने कर लिया जीते जी अपने शरीर को सलामत करते हुए, वो फिर साला माहिर है फिर Wealth का। और Wealth के जितने खिलाड़ी आपको दिखते हैं, Property के जितने आपको खिलाड़ी दिखते हैं सर, इसी तरीके से होता है। समय लगता है, पेशेंस होता है। कई लोग के कमेंट आते हैं ना सेशन में, सर 20 साल कौन रुकेगा, 15 साल कौन, अरे पेशेंस का गेम है सर, धैर्य का गेम है। राम ने भी 14 साल का धैर्य रखा था तब जाके भगवान कहलाए। एक साल का धैर्य रखा था जब उनकी पत्नी सीता का हरण हुआ था। एक साल तक सेना इकट्ठी कर-, करती रहे, तैयारी करते रहे, स्ट्रेटेजी बनाते रहे, एक साल बाद उनको वापस मिली। महानता का एक सबसे बड़ा सिम्टम है सर, जो आदमी महान बना है ना उसके पास धैर्य कूट कूट के भरा है। और तुम्हारे पास अगर धैर्य नहीं है तो महान तो छोड़ो, तुम किसी लायक नहीं हो दोस्त, फिर निकल लो यहां से, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, धैर्य बहुत जरूरी है सर। और इस प्लानिंग से पैसे की प्लानिंग किया करो सर। लोग पैसे की प्लानिंग नहीं कर सकते, ओ, देखा जाएगा जब टाइम आएगा जो होगा। ऐसे आदमी को ना फिर दुनिया देखती है, क्या दुनिया देखती है, अरे कैसा आदमी है, कुछ करता ही निकम्मा नकारा। प्लानिंग कीजिए सर पैसे की, पैसा प्लानिंग मांगता है। पैसे की अगर प्लानिंग करोगे ना पैसा बहुत आएगा, लेकिन पैसे की प्लानिंग नहीं करोगे ना सर, पैसा उसके पास चला जाएगा जो प्लानिंग कर रहा है। क्योंकि दुनिया में धन तो लिमिटेड है, हाँ लिमिटेड है जमीन की तरह। तो दुनिया में जब पैसा लिमिटेड है तो ये पैसा उसी की तरफ अट्रैक्ट होता है जिसके पास प्लानिंग है, जिसने उस पैसे के लिए प्लान बना रखा है। और जिसने प्लान नहीं बना रखा, यहां पे कुछ लोग डायलॉग देंगे, सर कल का क्या भरोसा, किसने देखा है, कल मर गए तो, अरे बच गए तो, जिंदा बच गए तो फिर पछताओगे काश हमने भी कर लिया होता। ये फालतू के डायलॉग बाजी के चक्कर में आधे आधे लोग बर्बाद हैं।
ठीक है, सेशन में मजा आया तो मुझे कमेंट में, कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ जरा, सर मजा आ गया सेशन, मजा आ गया, मजा आ गया। ऐसे सेशन और चाहिए तो मुझे बताओ, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आपके कमेंट में सारे पढ़ता हूं, अभी भी कमेंट दिख रहा है मुझे, पढ़ रहा हूं मैं। कमेंट करके मुझे बताओ कैसा लगा ये सेशन। अरे लिखो जल्दी।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.